गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन चलिए तो आज हम लोग हिंदी का होमवर्क कंप्लीट करते हैं, ठीक है? तो सबसे पहले मैम ने आपको क्या दिया था? क से ज्ञ तक लिखो। तो यहाँ हेडिंग भी डाल लो। आप होमवर्क यहाँ पे एच डब्ल्यू डाल लेना, ऐसे एच डब्ल्यू डालो। जब करोगे उस दिन का डेट डाल लेना। और हेडिंग में क्वेश्चन क्या है? क से ज्ञ तक लिखो, है ना? ऐसे क्वेश्चन है आपका। अब आप ऐसे आंसर बनाओगे, चलो यहाँ से लिखते हैं। यहाँ एक लाइन खींचो, ऐसी लाइन खींचो, सुंदर लिखना है। क से कबूतर, बोल बोल के। ख से खरगोश, ग से गमला, घ से घड़ी, ग से कुछ नहीं, ओके? क ख ग ग हो गया। अब एक लाइन छोड़ देना तो साफ होगा, ठीक है? फिर च से चम्मच, छ से छतरी, ज से जहाज, झ से झंडा, या मने कुछ नहीं। उसके बाद ट से टमाटर, ठ से ठठेरा, ड से डमरू, ढ से ढक्कन, अड़ मतलब कुछ नहीं। त से तरबूज, थ से थर्मस, द से दवात, ध से धनुष और न से नल। चलिए उसके एक लाइन फिर छोड़ दीजिए यहाँ पे ना। प से पतंग, फ से फल, ब से बतख, ब से बतख, इसमें एक लाइन भी खींचते हैं अंदर। भ से भालू, म से मछली, य से यज्ञ, र से रथ, ल से लट्टू, व से वक। इसमें देखिए पेट के अंदर लाइन नहीं खींचना है। और व, व से वक। उसके बाद श से शलगम, उसके बाद स से षटकोण, स से सपेरा, ह से हल, छ से क्षत्रिय, त्र से त्रिशूल और ज्ञ से ज्ञानी। अब यहाँ विराम चिन्ह, फुल स्टॉप। अब इस तरह देख लीजिए, एक साथ आपको दिखा दे, जैसे मैम ने लिखा है ऐसे ही आप बोल बोल के लिखोगे और इतना ही सुंदर साफ एक पेज में क से ज्ञा तक लिखना है। ओके, तो नेक्स्ट होमवर्क क्या है हमारा? दो अक्षर वाले शब्द। इसी तरह आप अपनी कॉपी खोल लीजिए और ऊपर डाल दीजिए होमवर्क, एच डब्ल्यू डाल दीजिए, ऐसे डेट डाल लीजिएगा, है ना, डेट डाल लीजिएगा और इस तरह हेडिंग डाल दीजिएगा और यहाँ नंबर डाल दीजिएगा। वन कितने लिखने थे? टेन, तो वन लिख दिया और वन से लिखिए, दो अक्षर वाले लिखे हैं ना, तो लिखिए फ ल फल, ठीक है, ऐसे लिखना है। फिर एक एक लाइन छोड़ दीजिए आराम से और टू नंबर डाल दीजिए, सुंदर लगेगा। क र कर और थ्री नंबर डाल दीजिए और लिख लीजिए क म कम, फोर नंबर डाल दीजिए, लिख लीजिए ध न धन, ठीक है। चलिए नंबर फाइव डाल दीजिए, इसमें लिख लीजिए ख त खत, ठीक है। अब फिर नंबर डाल लीजिए, सिक्स नंबर डाल लीजिए, लिख लीजिए न ल नल, फिर लिख लीजिए सेवन नंबर च र चर, एट नंबर डाल दीजिए ग म गम, नाइन नंबर डाल लीजिए फ न फन, फिर डाल दीजिए टेन नंबर, इसमें लिख लीजिए ल त लत। इसी तरह आपको टेन नंबर तक लिख देना है। तो चलिए देखिए, इस तरह मैंने लिखा है ना, टेन नंबर डालकर लाइन से, इसी तरह आप भी लिखेंगे, एक एक लाइन छोड़ देंगे, हेडिंग डाल देंगे और इसमें आराम से ऐसे लिखेंगे। और देखिए मैम आपको कर कर के बता रही है ना, इसीलिए कि कोई बच्चा ये ना कहे कि मुझे कोई बताने वाला नहीं था। मैम ने सबको बताया है अलग अलग से और सबका कंप्लीट होना है, है ना। और ये भी ध्यान रखिएगा, मैम ने किससे लिखा है? स्केच पेन से, और आपको किससे लिखना है? पेंसिल से। आप लोग पेंसिल से लिखेंगे।
चलिए नेक्स्ट होमवर्क, तीन अक्षर वाले शब्द। जैसे हमने दो अक्षर वाले शब्द लिखे थे, एच डब्ल्यू डाल लीजिएगा और इसी तरह नंबर वन टू करके टेन तक लिखेंगे तीन अक्षर वाले शब्द। ठीक है, चलिए पहला नंबर लिखते हैं। चलिए प व न, मात्रा नहीं रहेगा इन अक्षरों में, ठीक है, बिना मात्रा वाले शब्द लिखने हैं आपको। ठीक, चलिए दूसरा लिखते हैं, नंबर डालिए, नंबर कर दीजिए टू, म ट क, मटक। नंबर थ्री डाल दो, लिखो म ह ल, महल। नंबर फोर अ ग र, अगर। नंबर फाइव क प ट, कपट। नंबर सिक्स ग ग न, गगन। सिक्स के बाद सेवन। नम च ह क, चहक। नंबर एट ट ह ल, टहल। नाइन नंबर न ह र, नहर। और टेन नंबर उ ल ट, उलट। तो चलिए देखा आपने, इस तरह से आपको भी लिखना है। पूरा एक साथ देख लीजिए, एक एक लाइन छोड़ दिया मैम ने। और बस विशेष ध्यान किस चीज़ की रखनी है आपको, कि आपको पेंसिल यूज़ करना है, है ना। मैम ने स्केच पेन से पढ़ाया है, लेकिन आपको पेंसिल यूज़ करनी है और इसी तरह साफ साफ, है ना, हेडिंग डाल के, एच डब्ल्यू डालकर और नंबर डालकर लिख डालना है। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट होमवर्क करते हैं। नेक्स्ट क्या है, चार अक्षर वाले शब्द। तो यहाँ लिख डालिए चार अक्षर वाले शब्द। एच डब्ल्यू भी डाल देंगे सभी बच्चे, है ना। हाँ, और फिर साफ साफ नंबर डालते चलेंगे, लिखते चलेंगे। ठीक है, चलिए क्या लिखना है, क ट ह ल, कटहल। दूसरा लिख लीजिए द ल, द, ल, दल दल। तीसरा नंबर लिख लीजिए। म, ख, म, ल, मखमल। नंबर फोर लिख लीजिए। ह, ल, च, ल, हलचल। नंबर फाइव डाल दीजिए। म, ल म, ल, मलमल। नंबर सिक्स, क, र, व, ट, करवट। नंबर सेवन, स, र, प, ट, सरपट। नंबर एट, अ, र, ह, र, अरहर। नंबर नाइन, ब, च, प, न, बचपन। नंबर टेन डाल दो, इसमें लिख दो न, ट, ख, ट, नटखट। इसी तरह एक बार पूरा एक साथ देख लीजिए, ऊपर से नंबरिंग करते चले जाना है, टेन तक लिखना है। बस ध्यान रखना है, पेंसिल से लिखना है और साफ साफ लिखना है, ठीक है। और ये नहीं कि कोई बताया नहीं, मैम ने आपको बताया है, किसी का इंतजार करने की ज़रूरत नहीं है, बस अपना होमवर्क कंप्लीट करने की ज़रूरत है आपको।
उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। हमारे channel we assist you Kapoor को यूट्यूब पे सर्च करिए। इस चैनल पर आपको बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस मिल जाएंगे जो आपके आने वाले कई एग्जाम्स के लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। हमें मोटिवेट करने के लिए चैनल पे पड़े हुए वीडियोस को लाइक ज़रूर करिए और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ सोशल नेटवर्किंग साइट पर वीडियोस को शेयर करिए, because sharing is caring. Channel को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे बने इस रेड बटन को क्लिक करना होता है। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, तो बेफिक्र होकर सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि बेल आइकन ही आपको रिमाइंड कराता है कि कोई नई वीडियो पड़ गई है। Thank you so much. God bless you.